देखिए VECC का एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद जब पूरा भर लेंगे तो आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट सौ रुपये से सौ रुपये है और डेढ़ सौ रुपये। तो पेमेंट आप किसमें सौ रुपये करेंगे, किसमें डेढ़ सौ रुपये में, अभी ये भी डिटेल से दिखा दूंगा। उससे पहले कि जो ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद आपको पेमेंट की दिक्कत होगी, तो पेमेंट इसका जो थोड़ा डिफ़िकल्ट तरीका से है, कैसे करना है, थोड़ी कम्प्लेक्स है, तो इस वजह से वीडियो को अंत तक देखें कि मैं बताऊंगा कि आपको फ़ीस को पेमेंट कैसे करेंगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा फीस पेमेंट वाला, तो उस पर आपको क्लिक करके आ जाना है। इस पर आ जाएंगे एस बी आई कलेक्ट वाले पे ना, स्टेट बैंक कलेक्ट वाले पे। तो यहाँ पे टर्म और यूज़ दिया हुआ है, तो ये पढ़ना होगा तो पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज इस पर क्या करना है कि यहाँ पे टिक कर देना है। तो टिक करके आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना होगा, आगे बढ़ना होगा प्रोसीड। तो चलिए प्रोसीड कर लेंगे। प्रोसीड कर लेंगे तो आगे आपको नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार खुलकर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे स्टेट कारपोरेट लिख रहा है और इंस्टीट्यूट लिख रहा है, स्टेट कारपोरेट लिख रहा है और इंस्टीट्यूट लिख रहा है। तो इसमें आपको सिलेक्ट करना है, ऑल इंडिया सिलेक्ट करना है। क्या सिलेक्ट करना है, all India. All India select करने के बाद अब आपको करना क्या है, मैं एक एक स्टेप बताऊंगा, अंत तक बने रहिएगा। फिर अगला जो दिया है टाइप ऑफ कारपोरेट और इंस्टीट्यूट, टाइप ऑफ कारपोरेट और इंस्टीट्यूट, इसमें आपको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट चूज करना है। तो चलिए ओपन कर ले रहा हूँ और देखिए इसमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट यहाँ पे, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, फाइनली गो पे क्लिक कर देना है। तो गो पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपका ओपन आ जाएगा। अब नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पे लिखना है कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट नेम। तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट नेम में आपको VECC यानी कि वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन सेंटर को चूज करना है। ठीक है, किसको चूज करना है, वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन सेंटर। आप उसी के लिए तो भर रहे हैं। तो देखिए कहाँ है वेरिएबल, we से होगा तो वी वाले कैटेगरी में जाए। हाँ देखिए यहाँ पे दिया हुआ है variable energy cyclotron centre VECC, यही तो फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे और आपको क्या करना होगा, अब अब यहाँ पे अब आपको सबमिट करना होगा। तो सबमिट कर दीजिए। सबमिट कर देंगे तो देखिए वेरिएबल का जो आपने फॉर्म भरा हुआ था ये आ गया, वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन वाला सेंटर आप जो भरे हुए हैं। अब यहाँ पे सिलेक्ट पेमेंट कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना है ना। तो अब कैटेगरी में आपको क्या करना होगा, कैटेगरी में आपको रिक्रूटमेंट जो लिखा है इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो रिक्रूटमेंट एडवर्ट एडवर्टाइजमेंट नंबर, तो advertisement number VECC zero one दो हज़ार इक्कीस सेलेक्ट कर लीजिए, यही है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है।
अब यहाँ पे ध्यान देना है, आपको यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर भरना है। एप्लीकेशन नंबर आप फॉर्म भरे हुए हैं तो आपको एप्लीकेशन नंबर मिला होगा, वही एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालना है। तो मैंने ऑलरेडी ईमेल पे भी आपको ये एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, तो मैं ऑलरेडी ईमेल से ही कॉपी कर लिया हूँ। अब मैं ये, अब मेरा ईमेल क्या है, एप्लीकेशन नंबर है। उसके बाद आपको पोस्ट नंबर चूज करना है। तो पोस्ट नंबर कौन सा था आपका, तो मेरा था D D R zero four. कौन सा था, डी आर जीरो फोर मैंने वर्क असिस्टेंट के लिए भरा हुआ था। चलिए मैं दिखा दूँ कौन सा पोस्ट। देखिए यहाँ पे मैं वर्क असिस्टेंट ए के लिए भरा हुआ है, तो मेरा कोड क्या है, डी आर जीरो फोर है। कौन क्या है, डी आर जीरो फोर। तो आपको वही चूज करना है इसमें भी। चलिए फिर हम चलते हैं। मेरा पोस्ट कोड क्या है, डी आर जीरो फोर वाला है, तो मैं D R zero four select करूंगा। यदि आप भी अपना देख लीजिएगा कौन सा है आपको मैं पीडीएफ भेज दूंगा अपने Telegram Channel पे, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और how to apply वाला भी पीडीएफ मैं आपको Telegram Channel पे भेज दूंगा, तो मेरे Telegram Channel को ज्वाइन करके आप उनको डाउनलोड करके भी भर सकते हैं। तो मैं मैं अभी फॉर्म जो भरा हुआ हूँ डी आर जीरो फोर के लिए भरा हुआ हूँ, वर्क असिस्टेंट के लिए, तो इसको चूज करूँगा। कोई कोई पोस्ट है जो डी आर जीरो टू वाला, उसमें डेढ़ सौ रुपये लग रहा है। तो ये याद रखिएगा, जो आपका पोस्ट है उतना ही रुपये एग्जैक्ट पेमेंट करना है। यदि सौ रुपये है तो सौ रुपये ही पेमेंट करना है। यदि एक सौ एक रुपये हमने पेमेंट कर दिया तो मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या लिखना है, एप्लीकेंट नेम लिखना है, यानी कि जो आपका नाम है वो नाम लिखिएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको भी लिख दे रहा हूँ, ये मेरा एप्लीकेंट नेम हो गया। अब आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है, जो ईमेल आईडी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में रजिस्टर्ड करते समय डाला था वो वाला आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। तो ये मैंने ईमेल आईडी भी अपना डाल दिया। अब मोबाइल नंबर डालना तो कंपलसरी नहीं है, लेकिन ऑप्शन दिया हुआ है तो डाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी डाल लीजिएगा। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद अमाउंट पेएबल, तो पेएबल पे क्लिक करिएगा और कितना पेएबल था तो सौ रुपये था ना, तो सौ रुपये ही डालिएगा, ये नहीं कि एक सौ डेढ़ सौ वाला। जब डेढ़ सौ वाला फॉर्म भरेंगे तो वो डेढ़ सौ वाला डालेंगे। मैं वर्क असिस्टेंट के लिए डाला था इस वजह से सौ रुपये। और यहाँ पे रिमार्क में कुछ भी लिख लीजिएगा। रिमार्क में जैसे ये एप्लीकेशन फ़ीस ही दिया है तो ये आप क्या लिख लीजिए, एप्लीकेशन फ़ीस लिख लीजिएगा, एप्लीकेशन फ़ीस है, ठीक है। ये एप्लीकेशन फ़ीस मैं दे दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, अब आपको करना होगा एक चीज़ आप और कर सकते हैं, यदि आप मान लीजिए पीडीएफ नहीं है तो यहाँ से भी क्लिक करके आप click here to view payment detail देख सकते हैं कि कितना पेमेंट आपको करना होगा। तो देखिए यहाँ पे खुलकर आ जाएगा ये पीडीएफ, जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को दिखा दिया हूँ वही वाला है कि D R zero two T R zero one, T R four के लिए डेढ़ सौ रुपये है और डी आर जीरो थ्री से लेकर थ्री, फोर और फाइव के लिए और टी आर जीरो फाइव और टी आर ट्वेल्व के लिए सौ रुपये। ठीक है, तो ये आप चेक कर सकते हैं, पी डी एफ मैं सेंड कर दूंगा आपको अपने Telegram Channel पे। तो ये मैंने ऑलरेडी फिल कर रखा है, अब रिमार्क दे ही दिया। अब यहाँ पे देखिए नीचे आएंगे तो लिख रहा है please enter your name, date of birth, incorporation, mobile number. ठीक है, तो आपको यहाँ पे अपना नाम दे देना है। ये भी आपको फिल करना कंपलसरी है। ये जस्ट जो आप भरे हुए हैं ना, इन सभी डिटेल के साथ आपको इसको भी फिल करना होगा। तो चलिए नाम मैं यहाँ डाल दे रहा हूँ, मेरा नाम है एम डी शादाब अली। ठीक है, नेम हो गया। अब यहाँ डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिएगा, आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ चूज कर लीजिएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वही डालिएगा। बिल्कुल कोई भी गलती फॉर्म में नहीं होनी चाहिए। एक एक फॉर्म को जैसे मैं भर रहा हूँ, फिल कर रहा हूँ, वैसे एक एक डिटेल चेक करके आप फॉर्म को फिल करिएगा। पाँच बारह उन्नीस सौ अंठानवे। यहाँ मोबाइल नंबर कंपलसरी है देना, nine six two one two seven zero four eight five. उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी भी देना है, ईमेल आईडी भी सही डालिएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट वाला। हाँ, फिर आपको यहाँ पे जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसको डालना है। तो कैप्चा है seven two zero capital B capital F. अब क्या करना है, आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो अगला पेज देखिए, इसको भरने के लिए आपको थोड़ा फास्ट रहना पड़ेगा, नहीं तो ये क्या हो जा रहा है, एक्सपायर हो जा रहा है। चलिए मैं फिल करके थोड़ी फास्ट में आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए इतना भरने के बाद आपको ये डिटेल आ जाएगा, very, verify detail and confirm this transaction. ठीक है, ये मैंने ऑलरेडी सब डाल दिया था, सौ रुपये ही काटना है। अब यहाँ पे कंफर्म पे मैं क्लिक कर दूंगा। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देखिए चार्ज भी लग रहा है, bank of State Bank of India से ग्यारह रुपये, अदर बैंक से जो है सत्रह रुपये लग रहा है। तो मैं यहाँ पे चूज करूँगा रुपये, आप चाहें डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, प्रीपेड से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं। तो यूपीआई में जीरो चार्ज है, यूपीआई से मैं कर दे रहा हूँ, जीरो रुपये लगेगा, कोई भी चार्ज नहीं है यहाँ पे देख सकते हैं। तो यूपीआई पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे अपना यूपीआई आईडी डाल दूँगा, यूपीआई मेरा है जो भी है। देखिए चलिए मैं क्यूआर कोड से ही कर दे रहा हूँ अपना पेमेंट। यहाँ पे क्यूआर कोड का ऑप्शन है, तो क्यूआर कोड यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब मैं क्या करूँगा, अपने मोबाइल का क्यूआर कोड जो दूसरा नंबर है दूसरे मोबाइल से जिसमें मैं गूगल पे रखा हुआ हूँ, किसी भी घर के किसी भी गूगल पे से कर लीजिएगा, या अपना बीपीए भी डालकर आप पेमेंट कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, बस ये क्यूआर कोड जो दिखाई दे रहा है ना, इसको स्कैन स्कैन करूँगा और स्कैन करने के बाद बस मैं पेमेंट तुरंत कर दूंगा। और अब देखिए मैं अभी पेमेंट हो जाएगा मेरा, बस कर ही रहा हूँ दोस्तों।
ओके, ये मेरा पेमेंट हो गया। अब देखिए पेमेंट करने के बाद आपको सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन का ये मैसेज आ जाएगा। देखिए हो गया। थोड़ी देर छोड़ दीजिएगा, कोई भी हड़बड़ी ना करिएगा, हड़बड़ी से करने से आपका ही नुकसान हो सकता है। यहाँ से पेमेंट हो चुका है, आपको इतना देर वेट करने के लिए बोल रहा है, चार मिनट तक। अब देखिए हाँ पेमेंट हो गया, लिख रहा है ना पेमेंट डन सक्सेसफुली इक्कीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस छः बज के तैंतालीस एम पे, ठीक है, ये अभी टाइम जो हो रहा है, तो ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे S B I collect reference number भी दे दिया है, रिक्रूटमेंट कैटेगरी दे दिया, एडवर्टाइजमेंट नंबर दे दिया, एप्लीकेशन नंबर दे दिया, पोस्ट जो अप्लाई किया था, और मेरा नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और अमाउंट जितना कटा है। अब इसको क्या करना है, रिसिप्ट को मुझे डाउनलोड कर लेना है, तो click here to receipt download को डाउनलोड कर लीजिएगा अपना रिसिप्ट, क्योंकि आपने पेमेंट किया है तो। अब देखिए यहाँ पे प्रिंट कर लूँगा और प्रिंट करने के बाद मैं इसको पीडीएफ रूप में क्या करूँगा, सेव कर दूँगा। पीडीएफ में हो गया, अब इसको मैं सेव कर दिया, ठीक है। तो ये मेरा देखिए सेव हो चुका, पेमेंट सेव। तो ये मैंने फाइनली सेव कर लिया है। एक बार और सेव कर लूँ, मान लीजिए दो दो पीडीएफ रहेंगे तो और अच्छा ही रहेगा, पेमेंट किया हुआ है तो। तो ये पेमेंट हो गया। और अगर आप देखना चाहेंगे पेमेंट की पीडीएफ तो चलिए वो भी दिखा दे रहा हूँ मैं। देखिए VECC का जो मैंने यानी कि वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन सेंटर का जो पेमेंट किया हुआ है उसी का रिसिप्ट है, ठीक है, एसबीआई का e receipt State Bank collect payment. तो कैसे करना है ये प्रोसेस मैं आप लोगों को पूरा डिटेल से बता दिया हूँ। और आपको अब कोई भी चीज़ रुकना नहीं चाहिए, आप बारी बारी से आप क्या करिए, एक अपना फॉर्म को अप्लाई करिए। कैसे अप्लाई करेंगे ये मैंने वीडियो में ऑलरेडी बता रखा है, तो वीडियो को एक एक स्टेप देखकर अपना फॉर्म को फिलअप करिएगा, कहीं कोई गलती ना हो जाए दोस्तों, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। देखिए चैनल पर मेरा अगर आप लोग अभी पहली बार हैं, नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपको लाता रहता हूँ ऐसा ही इन्फॉर्मेशन जो कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हो, टेक्निकल जॉब से रिलेटेड हो, या आपकी तैयारी के तैयारी भी इसी चैनल के माध्यम से करवाता रहता हूँ। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video guys.